जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि यू हाओ की टीम दाई हुआबिन से लड़ रही थी और जुलू यू हाओ पर हमला कर देती है, लेकिन तभी यू हाओ अपनी स्पिरिचुअल डिस्कवरी टेक्निक का यूज़ करके उसकी पोजीशन को लोकेट करके बच जाता है। वो अभी घोस्टली ट्रेस का यूज़ करके पीछे हटा है और ये देखकर सब शॉक हो जाते हैं। जूलू उस पर कंटिन्यूस अटैक करती है और बार बार यू हाओ उससे बचता जाता है। और वो ऐसा घोसली ट्रेस से ही कर रहा है। जूलू उसे टच तक नहीं कर पाती और फिर सियाओ बीच में आकर उससे लड़ने लगती है और फिर तुरंत यू हाओ काई यूजी पर अपने मेंटल शॉक से हमला कर देता है। अब यू हाओ को किसी को मेंटल शॉक देने के लिए उसकी तरफ़ देखने की भी ज़रूरत नहीं है। वहीं दूसरी तरफ़ वैंग डोंग और हुयाबिन आपस में लड़ रहे हैं और इनके बीच का जो पार गैप है, हुआबिन उसका बहुत अच्छे से फ़ायदा उठा रहा है। हुआबिन उसको मुक्का मारकर पीछे भी हटा देता है। हुआबिन अपनी टीम को सीरियस होने को कहता है कि ये फाइनल्स तक पहुँचे हैं, इन्हें आसानी से नहीं हराया जा सकता है, इसलिए इनको अंडर एस्टिमेट मत करो। अब ये सभी एक दूसरे पर हमला कर देते हैं, जिसमें जियाओ अपनी फ़र्स्ट सोल टेक्निक, जिसका नाम three life soul sealing cauldron है, उसका यूज़ करके वो तीन पॉट तैयार कर लेती है और जूलू के ऊपर छोड़ देती है। जियाओ उनसे भूल भुलैया बनाकर जूलू को फंसाने लगती है। जूलू के चारों तरफ़ वो तीन पॉट ज़ोर ज़ोर से घूम रहे हैं और अब जूलू यहाँ फंस गई है और वैंग तोंग भी यू हाओ के साथ मिलकर हाओ तोंग कंबाइनर स्ट्रेंथ का यूज़ करता है और इससे उनकी खुद की स्ट्रेंथ बहुत इंक्रीज हो जाती है और फिर तुरंत वैंग तोंग अपनी फ़र्स्ट स्पिरिट टेक्निक जिसका नाम कटर विंग्स है, उसका यूज़ करता है और अब इनमें पावर गैप जो है वो कम होने लगता है और कहीं हद तक तो वैंग तोंग उस पर भारी पड़ने लगता है और वैंग तोंग उसे मुक्का मारकर कमज़ोर कर देता है और फिर तुरंत वो यू हाओ को बुलाता है। हुआबिन को लगता है कि यू हाओ उसे अब पीटने के लिए आ रहा है, लेकिन यू हाओ आगे निकल जाता है और वो काई यूजी पर हमला कर देता है। फिर काई यूजी भी अपनी सेकंड स्पिरिट टेक्निक, जिसका नाम फॉक्स टेल नीडल है, उसका यूज़ करती है और उसके ऊपर कई सारे छोटे छोटे नीडल टाइप शार्प ऑब्जेक्ट छोड़ने लगती है। यू हाओ घोस्टली ट्रेस का यूज़ करके उनसे बचता है और फिर वैंग तोंग भी अपनी सेकंड स्पिरिट टेक्निक, जिसका नाम गॉड ऑफ़ बटरफ्लाई लाइट है, उसका यूज़ करता है और आसमान से कई सारे अटैक उन पर करने लगता है। ये अटैक काई यूजी को लगने ही वाला था कि तभी वहाँ सुपरवाइजर आ जाता है जो काई यूजी को बचा लेता है। यानी अब काई यूजी और ज़्यादा इस मैच में नहीं लड़ सकती। सभी लोग अब जो ऑडियंस और टीचर हैं वो यू हाओ के घोस्टली ट्रेस की बातें करने लगते हैं और समझ जाते हैं कि ये टैंग सेक्ट से है, इसलिए इसके पास टैंग सेक्ट की ये सारे स्किल्स हैं।
अब जियाओ ने जूलू को तीन पॉट के बीच में फंसा रखा है और उससे निकलना जूलू के लिए मुश्किल हो रहा है, लेकिन जूलू शांत होकर इन पॉट्स की लोकेशन को लोकेट करती है और फिर अपनी फर्स्ट स्पिरिट टेक्निक जिसका नाम हेल्थ ऑन है, उससे इन पॉट्स को आपस में ही टकरवा देती है और फिर अपनी सेकंड स्पिरिट टेक्निक जिसका नाम हेल क्लॉ है, उसका यूज करके वो जियाओ पर हमला करने के लिए आगे बढ़ जाती है। लेकिन जियाओ भी तुरंत अपने पॉट्स को उसके आगे लाकर उसे रोक देती है और फिर से वो जूलू के चारों तरफ इन पॉट्स को जोर जोर से घुमाने लगती है। जूलू फ्रस्ट्रेट हो रही है कि आखिर मैं इनमें कब तक फंसी रहूंगी। जियाओ कहती है कि अगर मेरे दोस्तों तक पहुंचना चाहती हो तो पहले मुझे हराओ। अब हुआबिन को सेफ खेलते हुए गुस्सा आ जाता है और कहता है कि अब तुम टॉप मॉन्स्टर गार्डियन स्पिरिट का कमाल देखोगे। और वो फिर अपनी थर्ड स्पिरिट टेक्निक जिसका नाम व्हाइट टाइगर वज्र फॉर्मेशन है उसका यूज करता है और तुरंत एक ही बार में वो यू हाओ और वैंग डोंग को धक्का दे देता है और उनको पटक पटक कर पीटने लगता है। यू हाओ फिर तुरंत मेंटल डिसऑर्डर टेक्निक का यूज करता है, लेकिन उस पर इसका कोई असर नहीं होता। यू हाओ फिर तुरंत एक तरीका सोचता है और वैंग टोंग को अपने पीछे आने को कहता है। वज्र फॉर्मेशन की पावर बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन इससे उसकी स्पिरिट पावर बहुत जल्दी से एग्जॉस्ट हो रही है और हुआबिन की कल्टीवेशन के अकॉर्डिंग वो ज्यादा लंबे समय तक नहीं टिक पाएगा। इसलिए यू हाओ वैंग टोंग को लेकर बस उससे दूर भागने की कोशिश कर रहा है। और फिर तभी जब उन्हें लगता है कि उसकी पावर क्रिटिकल पॉइंट पर आ गई है तो तुरंत यू हाओ वैंग टोंग को इशारा कर देता है और दोनों एक साथ उस पर हमला कर देते हैं, जिससे उसकी वज्र फॉर्मेशन टूट जाती है। और फिर यू हाओ क्रेनिंग कंट्रोल टेक्निक से बहुत जोर से उस पर हमला करता है, जिससे उसके मुंह से खून आ जाता है। डीन और वाइस डीन में शर्त लग जाती है कि कौन जीतेगा और वो अपनी अपनी टीम के फायदे और नुकसान बताने लगते हैं। अब गुस्से में आया हुआ हुआबिन अपनी सेकंड स्पिरिट टेक्निक जिसका नाम intense white tiger light wave है वो यूज करता है और वहाँ एनर्जी का बहुत बड़ा साइक्लोन आता है जिससे सब वहीं गिर जाते हैं। अब जुलू भी फ्री हो जाती है। अब दीन कहता है कि दाइमो बाई की फैमिली में जो स्किल जनरेशन से पास होती आ रही है, क्या तुम्हें उसके बारे में पता है? वाइस दीन हैरान हो जाता है और अब हुआबिन और जुलू हेल वाइट टाइगर जो कि उनकी कंबाइंड स्पिरिट टेक्निक है उसका यूज करते हैं और वो दोनों कंबाइन होकर बहुत बड़े उड़ने वाले टाइगर कैट में कन्वर्ट हो जाते हैं और वो अब उन पर हमला कर देते हैं, जिससे यू हाओ की टीम को बहुत हानि होने लगती है। यू हाओ तुरंत जियाओ से कहता है कि तुम हमें थोड़ा समय दो और फिर जियाओ उसको रोकने के लिए वहां आगे बहुत बड़ा पॉट खड़ा कर देती है और यू हाओ और वैंग डोंग साथ में स्पिरिट यूनिफिकेशन टेक्निक का यूज करने लगते हैं। हुआबिन पूरी शक्ति से उस पॉट को गिरा रहा है और जियाओ भी इसे ज्यादा लंबे समय नहीं झेल पा रही है और फिर वो कुछ ही देर में नीचे गिर जाती है। लेकिन इतनी देर में यू हाओ और वैंग डोंग की गार्डियन स्पिरिट यूनिफिकेशन टेक्निक पूरी हो जाती है और वो तुरंत गोल्डन रोड अटैक उस पर छोड़ देते हैं और उन दोनों के अटैक अब आपस में टकराने ही वाले होते हैं कि तभी वहां दीन उनके अटैक के बीच में आ जाते हैं और आपस में टकराने से रोक देते हैं। दीन खुद अपनी सेकंड स्पिरिट टेक्निक, जिसका नाम ट्रू पावर ऑफ फिनिक्स है, उसका यूज करते हैं और वहाँ वो एक ही बार में उनके अटैक को पी जाते हैं, यानी नलीफाई कर देते हैं। उनकी इतनी ज्यादा पावर को देखकर सब हैरान हैं और वो समझ जाते हैं कि आखिर तो ये है एक मॉन्स्टर दौलों की पार। दीन के ऊपर हुआबिन का खरोच आ गया था, लेकिन यू हाओ का एक भी खरोच नहीं, जिससे सभी को ये लगने लगता है कि हुआबिन का अटैक ज्यादा सुपीरियर था, इसलिए अब इस मैच में हुआबिन की जीत हुई है। और अब फिर दीन रिजल्ट अनाउंस करते हैं और फिर कहते हैं कि इस चैंपियनशिप का चैंपियन है यू हाओ। और ये सुनकर सब हैरान हो जाते हैं। हुआबिन गुस्से में उनसे पूछता है कि मेरा अटैक ज्यादा पावरफुल था, देखो आप पर भी इसका असर है, तो जीतना तो मुझे चाहिए ना। जिस पर दीन कहते हैं कि इनकी गोल्डन रोड का अटैक ज्यादा ताकतवर था, इसलिए मुझे अपने आगे एक प्रोटेक्टिव शील्ड यूज करनी पड़ी, लेकिन तुम्हारे अटैक को मैंने ऐसे ही सह लिया, इसलिए तुम्हारे अटैक का तो निशान है मेरे कपड़ों पर, लेकिन इनका नहीं। ये सुनकर वो बहुत निराश हो जाता है और सभी यू हाओ की टीम के नारे लगाने लगते हैं। अब फाइनली ये तीनों चैंपियन बन गए हैं और ये काफी खुश होते हैं। वाइस दीन इनकी टीम को अपने सोल गाइड डिवीजन में लेना चाहता है, इसलिए वो अपने जूनियर से कहता है कि इनको किसी भी कीमत पर गार्डियन स्पिरिट डिवीजन में मत जाने देना। अब यू हाओ ने फाइनली उससे बदला ले लिया है जिसने उसकी माँ को तंग किया था, और ऐसे ही धीरे-धीरे वो डिसाइड करता है कि वो हुआबिन की पूरी फैमिली को तबाह कर देगा। अब शाम को वो सभी पार्टी करते हैं और बीबी और तांगिया भी वहाँ आए हैं और अब तांगिया अपने वादे के अनुसार उसको अपने सेक्ट में शामिल कर लेती है। वो जियाओ के भी स्किल से काफी इम्प्रेस थी, इसलिए वो जियाओ को भी टैंग सेक्ट में आने का ऑफर देती है और जियाओ सोचने लगती है, लेकिन यू हाओ उससे कहता है कि जो आज घोस्टली ट्रेस और कंट्रोलिंग ट्रेन का यूज किया था वो टैंग सेक्ट ने ही उसे सिखाई थी। ये सुनकर जियाओ तुरंत हाँ कर देती है और वो टैंग सेक्ट ज्वाइन करेगी। अब बीबी उन्हें समझाता है कि हमारा टैंग सेक्ट हिडन वेपन्स के लिए फेमस था, लेकिन अब जैसे जैसे समय बीता इनका प्रभाव कम हो गया, लेकिन हिडन वेपन्स को सोल गाइड टूल्स के साथ मर्ज करने से इनकी पावर और बढ़ जाती है, इसलिए टैंग सेक्ट की पावर को बढ़ाने के लिए सोल गाइड टूल्स का आना बहुत जरूरी है, इसलिए तुम्हें सोल गाइड टूल्स के बारे में जानना भी जरूरी है। ये सुनकर वैंग डोंग और जियाओ का चेहरा उतर जाता है क्योंकि उन्हें इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन बीबी कहता है कि हम तुम पर कोई प्रेशर नहीं डालेंगे, तुम्हारा जिसमें जाने का मन हो तुम उसमें जाना, जिस पर वो दोनों रिलीफ हो जाते हैं। लेकिन तभी यू हाओ कहता है कि वो सोल गाइड डिवीजन में जाएगा और ये सुनकर वो दोनों शॉक हो जाते हैं और फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है।